साथ अंशिका पाठक, हर्याना और जमु कश्मीर में वोटों की गिंती लगा ताप जारी है, हर्याना के रुजानों में कॉंग्रिस को बहुमत मिल रहा है, जमु कश्मीर में इंडिया गटबंदन आगे है, हर्याना के सभी 90 सीटों के रुजान आ गए है और इन रुजानों में कॉंग्रिस पार्टी अब अपने दम पर बहुमत हासिल करती नजर आ रही है, दस साल के बाद ये सुखा कॉंग्रिस पार्टी के लिए खत्म होगा अला कि उससे पहले दस साल कॉंग्रिस पार्टी ही की सरकार हर्याना प्रदेश में रही थी, वहीं ज मुकश्मीर के दिबात करें, तो इंडिया गटबंधन अभी बहत बनाए हुए है, इंडिया गटबंधन में जो सीटें जो रुजान दिखाई दे रहे हैं, वो निशेत रूप से इंडिया गटबंधन समेथ कॉंग्रेस पार्टी के लिए खुशी की लहर, दोनों ही राज पर बहतर प्रदर्शन करते हुए, फिलाल परिणावों में दिखाई दे रहे हैं, चुकि रुजानों में बहुमत नसर आ रहा है, और रुजान में कॉंग्रेस पार्टी 55 से 56 सीटों पर अभी आगे चल रही है, जबकि भारते जनता पार्टी को 23 सीटों पर ही बढ़त मिल जो में, लेकिन अब इस वक्त जो रुजान है, वो असल परिणामों की और कब तक बढ़ेंगे, ये भी देखना अहम होगा, चुकि कुछ एक आकड़ों को यदि दरकिनार कर दिया जाए, तो परिणाम एग्जिट पोल के आसपास की नजर आ रही हैं, चुकि जादतर एग दुनिया की नजरें यहाँ पर टिकी हुई हैं, मतदान के उन तीन चरणों से लेकर आज परिणाम तक और फिर किस की बनेगी सरकार